तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 2 मार्च 2020 सोमवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज का दिन 12 में से 6 राशि वालों के लिए सफलतादायक रहेगा। इन 6 राशि वालों के लिए आज का दिन खास रहेगा। तो इन 6 राशियों में आज है वृषभ, कर्क, सिंह, वृश्चिक, धनु और मीन राशि वाले लोग। वहीं अन्य 6 राशि वालों के लिए आज का दिन ठीक नहीं रहेगा। तो आज फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है, सोमवार का दिन है। आज का दिन मान है ग्यारह घंटा सैंतीस मिनट का और आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के चौवालीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छह बज के बाईस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत कृतिका नक्षत्र से होगी और आज वैधृति एवं विष्कुंभ नाम के दो योग रहेंगे और आज चंद्रमा का संचरण वृषभ राशि में होगा और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा। दिन के बारह बज के दस मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के छप्पन मिनट तक श्रेष्ठ समय रहेगा। इस शुभ मुहूर्त में आप कोई भी शुभ व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा दिन के बारह बज के छप्पन मिनट से आरंभ होकर के तो सायंकाल चार बज के दो मिनट तक रहेगा। तो इस समय अवधि में आप किसी भी शुभ व नए कार्य की शुरुआत नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा प्रातःकाल आठ बज के ग्यारह मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातःकाल नौ बज के उनचालीस मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आपको नहीं करना चाहिए व किसी भी प्रकार का लेन देन का काम आपको नहीं करना चाहिए और किसी को भी धन वस्तु आदि उधार में इस समय अवधि में आपको नहीं देना चाहिए। और आज दिशाशूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए काम की शुरुआत नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है सोमवार का दिन है जो भगवान शिव जी को अति प्रिय है। सोमवार का दिन भगवान शिव जी को समर्पित है। तो सोमवार के दिन भगवान शिव जी की सच्चे मन से पूजा आराधना करने से श्रेष्ठ फलों की प्राप्ति होती है और मनोकामनाएं भी शीघ्र पूरी हो जाती है। इस दिन चंद्र देवता ने भी पूर्व के समय में भगवान शिव जी की सच्चे मन से पूजा अर्चना की थी। इसी कारण भगवान शिव का उन्हें आशीर्वाद मिला था और चंद्रमा को भगवान शिव ने अपने मस्तक पर धारण किया था।
तो सोमवार को शिव जी की विशेष कृपा पाने के लिए कुछ इस विशेष प्रकार से आपको पूजन अर्चन करना चाहिए कि सोमवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर के स्वच्छ वस्त्र धारण कर लें, स्नान आदि करके और चंदन का तिलक लगा लेवे। भगवान शिव जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को गंगा जल, पंचामृत शुद्ध जल से स्नान करावे, वस्त्र आदि अर्पण करें, भगवान शिव का श्रृंगार करें, धूप दीप नैवेद्य अर्पण करें और 11 व 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके अर्पण करें और एक धतूरा अर्पण करें। श्रीफल चढ़ा करके श्रद्धा पूर्वक उनकी आरती उतारें तो इससे व्यक्ति की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। तो सोम का अर्थ सौम्य से लिया गया है। शंकर जी जो है शांत देवता के रूप में माने जाते हैं। तो शिव जी की सहजता और सरलता के कारण ही इन्हें भोलेनाथ कहा जाता है। तो सोम को ग्रंथों में ओमकार भी कहा गया है, जो भगवान भोलेनाथ का ही स्वरूप है। तो यही कारण है कि सोमवार को शिव जी की पूजा अर्चना विशेष फलों को देने वाली हो जाती है। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज घर परिवारजनों के साथ अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएंगे। संतान की प्रगति के समाचार आपको मिल पाएंगे। आज संतान की ओर से आपको गर्व की अनुभूति होगी। आज दूसरों का भला करने की कोशिश आपको अवश्य करना चाहिए। भाई बंधुओं के साथ अच्छे संबंध बने रहेंगे तथा उनके साथ बैठ करके घर के प्रश्नों की चर्चा आप कर पाएंगे, घर की समस्याओं का निराकरण कर पाएंगे। किसी छोटे धार्मिक स्थल पर जाने का सफल आयोजन आपके द्वारा हो सकता है। धार्मिक स्थल की यात्रा आज आपके लिए सफलतादायक हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। घर परिवार में झगड़े नहीं हो, इस बात का विशेष ख्याल आपको रखना चाहिए। परिवार के सदस्यों के बीच की गलतफहमी को दूर करने का प्रयत्न भी आज आपको करना चाहिए। धार्मिक सामाजिक कार्य में व्यस्तता वैसे रहेगी तथा खर्च भी आपका बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन में छोटी मोटी नोकझोंक हो सकती है। संभल करके अपनी बात अपने जीवन साथी के साथ आपको करना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो समय रहते आपको जरूरत होगी कि आप जीवन साथी के बीच विवाद को सुलझाने की कोशिश करें, अन्यथा विवाद आपके रिश्तों को तोड़ भी सकते हैं। वहीं वैवाहिक जातकों की यदि हम बात करें तो जीवन में यह समय आपके लिए अनुकूल फलों को देने वाला भी रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज आप निर्धारित कार्य कर पाएंगे। आर्थिक लाभ की स्थिति ज़्यादा अच्छी रहेगी। नौकरी तथा व्यापार में लाभ होने की संभावना अधिक रहेगी। स्त्री मित्रों से कार्य अधिक मिल सकता है। उनके सपोर्ट से कार्य क्षेत्र में सफलता के योग रहेंगे। भगवती लक्ष्मी देवी की कृपा दृष्टि आज आपके ऊपर विशेष रहेगी, इसलिए उनकी पूजा अर्चना भी आज आप करें तो आपके लिए ठीक होगा।
आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आज आपको अपने खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण रखने की आवश्यकता रहेगी और नियमित दिनचर्या का पालन भी आप करते रहें तो आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए और मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का श्रद्धा पूर्वक पूजन कर लेवें। भगवान शिव जी को पंचामृत व गंगा जल से स्नान करावें। शिव जी को वस्त्र अर्पण करें और पुष्प की माला अर्पण करें। 11 या 21 की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, एक धतूरा चढ़ावें। पंचमेवा ऋतुफल का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से भगवान शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और शिव जी के स्तोत्र अथवा बीज मंत्र का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आप विपरीत परिस्थितियों से उबर करके पारिवारिक सामंजस्य बनाने में सफल रहेंगे। आपका दिन जो है अच्छी तरह से व्यतीत हो पाएगा। घर में शांति तथा आनंद का वातावरण रहेगा। सुखमय समय आप व्यतीत कर पाएंगे और सुखमय प्रसंग आपके लिए निर्मित होंगे। आप जो भी काम करेंगे उसमें यश की प्राप्ति के योग हैं। आरोग्य भी आज आपका बेहतर बना रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप कम मेहनत के ही अच्छी सफलता प्राप्त करने में कामयाब रहेंगे, लेकिन आपको इस समय न तो किसी को कोई उधार देना चाहिए, न ही किसी से कोई उधार वस्तु या धन आपको लेना चाहिए, अन्यथा आपका पैसा कहीं फंस सकता है या आप किसी परेशानी में पड़ सकते हैं। आपके लिए वह आगे चलकर हानिकारक भी सिद्ध हो सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज जो है प्रेम में पड़े जातकों के लिए समय कई प्रकार से अच्छा रहने वाला है। इस समय आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर घूमने फिरने का प्लान कर सकते हैं और इस दोनों दोनों एक दूसरे के साथ खुलकर बातें कर सकते हैं। अपनी किसी गुप्त बातों को साझा भी आज आप कर सकेंगे। आज का दिन वैसे आपके लिए अनुकूल कहा जा सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज के दिन आपको सावधानी पूर्वक काम करने की आवश्यकता रहेगी। आज व्यावसायिक कार्यों में सरकारी हस्तक्षेप बढ़ सकता है। खर्च सामान्य से अधिक होगा तो विशेष करके खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज जो है आपको अपनी दिनचर्या में संयम बरतने की आवश्यकता रहेगी।
आपको किसी छोटी परेशानी से लेकर बड़ी चिंता करने से भी आज आपको बचना चाहिए। आज तनाव मुक्त होकर के आप काम करेंगे तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, आपका स्वास्थ्य भी काफ़ी अच्छा बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। सफ़ेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए और मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा शिव परिवार का पूजन कर लेवें। शिव जी को ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें। ऋतुफल पंचमेवा का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और बैठ करके महामंत्र मृत्युंजय महामंत्र का जाप करें या पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का श्रद्धा पूर्वक जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। तो मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको परिवार का सुख मिल पाएगा। इस दौरान आप अपने परिजनों के साथ किसी धार्मिक स्थल पे यात्रा पर जाने का योग बना सकते हैं। इस यात्रा पर यूं तो आपका धन खर्च अधिक होगा, लेकिन आमदनी सही होने से आपको यह खर्च ज़्यादा नहीं रहेगा। लोगों के बीच आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी, मान सम्मान में आज आपके बढ़ोतरी हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। स्थितियों में उठापटक महसूस हो सकती है, जिसके कारण मानसिक तनाव के साथ साथ धन हानि के योग भी बनेंगे। पैसों से जुड़ी कुछ परेशानी होगी, लेकिन बाद में धीरे धीरे आप उसे अपनी काबिलियत से काफ़ी हद तक कम कर पाएंगे। व्यर्थ के खर्च पर आज आपको विशेष करके रोक लगाने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें, यदि आप अपने जीवन साथी के साथ मिलकर किसी कार्य को करने का प्रयत्न करते हैं तो वह काम सफल होने की संभावना अधिक रहेगी। और यदि आप अपने जीवन साथी को बहुत ज़्यादा ही प्रेम करते हैं, वह भी आपसे प्रेम करता है, तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा व्यतीत होगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज कार्य सफलता और उच्च पदाधिकारियों की कृपा दृष्टि के कारण आपके लिए दिन प्रसन्नता भरा रहेगा। कार्य क्षेत्र में सफलता के विशेष योग बनेंगे। व्यापारी वर्ग को व्यापार में वृद्धि तथा सफलता के योग अधिक रहेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज का दिन स्वास्थ्य की दृष्टि से लगभग दिन भर आपके लिए अच्छा व्यतीत होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को कच्चे दूध से स्नान करवा करके गंगा जल से स्नान करावें।
वस्त्र अर्पण करें, गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक उनकी पूजन कर लेवें और शिव जी को 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें और ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस दौरान आपके सामने आने वाली हर चुनौती आप छोटी कर पाएंगे और आपके इसी रवैये को देखकर आपके अधिकार, आपके अधिकतर लोग आपसे संतुष्ट रहेंगे। धन लाभ के प्रबल योग बनेंगे। विदेश या दूर से अच्छे समाचार मिलने के योग रहेंगे। आज आप जरूरतमंद लोगों को भोजन आदि खिलावें, इससे रिश्तों में आपके मिठास आएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिलेंगे। आपका शत्रु पक्ष आपसे ईर्ष्या का भाव महसूस करेगा, इस कारण आपको नीचे देखने के लिए हर संभव प्रयत्न कर, करता नजर आएगा। इसलिए आपको अपने शत्रुओं की किसी भी चाल को नजरअंदाज न करने की सलाह दी जा सकती है। तो आज शत्रुओं से विशेष सावधानी आप रखेंगे तो दिन आपके लिए काफी अच्छा व्यतीत होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपको प्रेमी को समझाने का भरपूर अवसर मिल पाएगा, जिसका लाभ उठाना आपके लिए जरूरी आज रहेगा। वहीं अगर शादीशुदा जातकों की हम बात करें तो आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानी रहेगी, क्योंकि जीवन साथी का स्वास्थ्य इस दौरान थोड़ा सा खराब हो सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो छोटे स्तर पर व्यापार करने वाले को अच्छा लाभ प्राप्त हो सकेगा और जो लोग प्रॉपर्टी का काम आदि करते हैं उन्हें किसी जमीन जायदाद से विशेष लाभ के योग रहेंगे। आज कार्य क्षेत्र में आपके काम की तारीफ हो पाएगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको मौसम संबंधी छोटी मोटी परेशानियां खड़ी हो सकती है, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें तो आपके लिए आज अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका लाल रंग है। तो लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए व मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को गंगा जल से स्नान करावें और भगवान शिव जी का अच्छे से श्रृंगार कर देवें। वस्त्र आदि चढ़ा करके ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, एक धतूरा चढ़ावें और पंचामृत का भोग लगावें, पंचमेवा का भोग लगावें, एक श्रीफल अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति महामृत्युंजय महामंत्र का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह।
सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको काफी हद तक हर प्रकार के मानसिक तनाव से मुक्ति मिल पाएगी। इस समय अवधि में सकारात्मक बदलावों के चलते आपका मन संतुष्ट रहेगा। आप इसके चलते पहले से अधिक अपना कार्य मन लगा करके कर पाएंगे। आज आप अपने सोचे हुए कार्यों को जल्दी पूरा कर पाएंगे, उनमें सफलता भी आपको मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको कुछ मुश्किलों का सामना भी करना पड़ सकता है। आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति रह सकती है। किसी बिगड़े हुए काम में बड़ों की सलाह लेना आज आपके लिए काफी अच्छी रह-, अच्छी रहेगी और रिश्तेदारों की वजह से कुछ तनाव आपको पैदा हो सकते हैं। आज विशेष करके अपने क्रोध पर आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के साथ किसी यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं, जिसके चलते आपका आपके जो संबंध है काफी मजबूत रहेंगे। घर परिवार का माहौल इससे आपका काफी मजबूत बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, जो लोग बिजनेसमैन हैं उन्हें आज आर्थिक उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं और जो लोग राजनीति क्षेत्र में जुड़े हैं उन्हें कोई बड़ी जिम्मेदारियां आज मिल सकती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज जो है आप अपने खान पान पर संयम रखें, अन्यथा पेट से संबंधित विकार होने की संभावना अधिक रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए और मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें, वस्त्र आदि चढ़ावें और आंकड़े के पुष्प की माला अर्पण करें। शिव जी को ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके चढ़ावे, एक धतूरा अर्पण करें। मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारे और बैठ करके शिव जी के स्तोत्र अथवा बीज मंत्र का जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पिता से आपके संबंधों में मधुरता आएगी। आप इस दौरान जरूरत पड़ने पर उन्हें हर संभव सहयोग कर पाएंगे, जिससे आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होगी। युवा वर्ग के लिए सफलता के आज मार्ग खुल पाएंगे। आपको बच्चों के साथ कुछ समय बिताने का अवसर भी आज मिल सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज पैसों से जुड़े लेन देन करने से आपको बचना चाहिए। किसी को बिना सोचे विचारे पैसा उधार आदि नहीं देना चाहिए। अनाथालय आदि में बच्चों को कुछ भेंट कर सकते हैं। सारे काम अच्छे से आपके पूरे हो पाएंगे। अस्थिर स्वभाव के चलते अपने प्रिय के साथ मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, इसलिए मन को एकाग्र करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जो है प्रेम में पड़े जातकों को इस समय अच्छे परिणाम मिल पाएंगे। आप अपने प्रियतम को अपने मित्रों से मिलवा सकते हैं। इस दौरान संभावना है कि प्रेमी को आपकी पसंद नापसंद जानने का अवसर भी मिलेगा। आप उन्हें कोई उपहार आदि देंगे जिससे उनकी संतुष्टि होगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, जो लोग शासकीय नौकरी आदि करते हैं, कार्य क्षेत्र में आज उन्हें सहयोगियों की पूरी मदद मिल पाएगी। अगर आप किसी जमीन जायदाद आदि का सौदा करने के बारे में विचार कर रहे हैं तो आपको कोई अच्छा ग्राहक मिल सकता है। आज विशेष फायदा भी आपको मिल सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज तनाव मुक्त रहना आपके स्वास्थ्य के लिए हितकर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को पंचामृत से स्नान करावें, शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करावें, वस्त्र आदि चढ़ा करके शिव जी का अच्छे से श्रृंगार कर देवें और पुष्प की माला, आंकड़े के पुष्प की माला अर्पण करें, बिल्व पत्र ग्यारह की मात्रा में चढ़ावें, ऋतुफल पंचमेवा का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारे, यथाशक्ति भगवान शिव के नाम मंत्रों का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको कई क्षेत्रों में भाग्य का पूरा पूरा साथ मिल मिल पाएगा। आपको किसी सुदूर यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। इस यात्रा से भी आपको अच्छे लाभ के योग रहेंगे, परंतु आपको ध्यान रखना होगा, यात्रा पर निकलने से पहले अपने सामान या कागजात सही तरह से आप रख लें, अन्यथा आपको परेशानी हो सकती है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवार और कैरियर के बीच संतुलन बना करके चलना आपके लिए ठीक रहेगा। क्रोध की अधिकता से परिवार में कलह होने की संभावना अधिक रहेगी। कार्य क्षेत्र में कार्यों में की गई कई तरह की चुनौतियों का सामना भी आज आपका करना पड़ सकता है, इसलिए धैर्य से काम करने की विशेष आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपका अपने जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर विवाद हो सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप आपका मन किसी भी कार्य में कम लगेगा। इससे आपको मानसिक तनाव में वृद्धि हो जाएगी, इसलिए किसी प्रकार का विवाद आज आपको नहीं करना चाहिए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कार्य क्षेत्र में आपको जूनियर्स का पूरा सहयोग मिल पाएगा। आपको किसी दूसरे के काम से भी फायदा मिल पाएगा। बिजनेस में कुछ करीबी लोग घर पर आयोजन में शामिल हो सकते हैं, उनसे भी आपको लाभ के योग बनेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज कोई बड़ी चिंता मन में आपके हो सकती है, इसलिए तनाव मुक्त रहने का प्रयत्न करें तो आपका शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य दोनों बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान शिव जी को कच्चे दूध से स्नान करावें। पुनः शक्कर, शुद्ध घी और शहद से स्नान करावें। गंगा जल से स्नान करवा करके शिव जी को वस्त्र आदि अर्पण करें। शिव जी का अच्छे से श्रृंगार करें। बिल्व पत्र और धतूरे अर्पण करें और शिव जी को पंचमेवा ऋतु फल का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और यथाशक्ति शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। जो लोग अभी तक बेरोजगार थे उन्हें कोई शुभ समाचार मिलने के योग रहेंगे। आप खुद को अपने लक्ष्य से जुड़ा हुआ पाएंगे। इस दौरान आपका मन कार्यस्थल पर अधिक लगेगा, जिससे आप अपना सभी कार्य अच्छे से कर पाएंगे। 100% योगदान कार्य के रूप में आप दे पाएंगे। शुक्र ग्रह आपके निजी जीवन में खुशहाली लेकर के आने वाले हैं। आपको इससे कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता के योग बनेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कारोबार आपका अच्छा चलेगा, लेकिन कार्यभार की अधिकता रहने से मन अशांत रह सकता है। व्यापार धंधे में मुनाफा और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे, लेकिन अनावश्यक खर्च की अधिकता हो जाएगी, जिससे तनाव आपका बढ़ सकता है। आज क्रोध पर नियंत्रण और वाणी पर संयम रख करके बेवजह के विवादों से दूरी आपको बनाए रखना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम में पड़े जातकों के लिए समय तनावपूर्ण रहने वाला है। निजी जीवन में चल रही तनातनी आपके जीवन में बाधाएं उत्पन्न कर सकती है। इस दौरान प्रियतम बात बात पर आपसे नाराज हो सकता है, जिसकी वजह से कभी आप होंगे तो कभी आपका स्वभाव खराब हो सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपको जीवन में नया मुकाम प्राप्त होने के योग रहेंगे। इस राशि के जो लोग फैशन डिजाइनर आदि हैं, आज उन्हें किसी बड़े समारोह में जाने का अवसर मिल सकता है और आपको अपने किसी काम के लिए सम्मानित भी किया जा सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज खान पान पर संयम आप बरतेंगे तो शारीरिक स्वास्थ्य आपका ठीक बना रहेगा, अन्यथा पेट से संबंधित कोई विकार आज आपको उत्पन्न हो सकता है। तो आज आपका भाग्यशाली अंक 3 है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन कर लेवें, पुष्पमाला अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से शिव परिवार की श्रद्धा पूर्वक आरती उतारें और यथाशक्ति शिव जी के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके सहकर्मी आपके काम की जमकर तारीफ करेंगे, जिससे आपको अपने मनोबल में वृद्धि महसूस हो पाएगी। इस समय आपके शत्रु सक्रिय होने का प्रयत्न करेंगे, लेकिन आप उन पर अपना दबदबा स्थापित कर पाएंगे, उसमें सफल रहेंगे। आपको किसी भी प्रकार के निवेश से फायदा मिलने के प्रबल योग रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग को अधिक मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि इस समय उन्हें मिले जुले परिणाम हासिल हो सकते हैं। आज क्रोध पर नियंत्रण और वाणी पर वाणी पर संयम आपको रखना चाहिए, अन्यथा बेवजह किसी विवाद में आप पड़ सकते हैं। परिवार के किसी सदस्य से अनबन आपकी हो सकती है। फिजूल खर्ची पर भी आज नियंत्रण आप बनाए रखेंगे तो दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम में पड़े जातक इस समय प्रेम का आनंद ले पाएंगे। यदि आप प्रियतम के साथ विवाह आदि करना चाहते हैं तो इस समय विवाह बंधन में आप बंध सकते हैं। और यदि आप शादीशुदा है तो दाम्पत्य जीवन आज आपका सुखमय व्यतीत होगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें, जो लोग संगीत और गायन के क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें कोई बड़ी प्रसिद्धि मिल पाएगी। आप किसी बड़ी कंपनी से करार आदि कर सकते हैं, उसमें भी अच्छी सफलता के योग आपके लिए बन रहे हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको किसी प्रकार से चिंतित होने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आज मौसम संबंधी छोटी मोटी समस्याएं आपको परेशान कर सकती है, यानी शारीरिक स्वास्थ्य आज आपका बेहतर ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें। शिव जी को 21 की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें, एक धतूरा अर्पण करें। ऋतुफल पंचमेवा और मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके महामृत्युंजय महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप यदि विद्यार्थी है तो उच्च शिक्षा प्राप्ति के लिए विचार कर सकते हैं। धर्म की ओर भी आपका रुझान देखने को बनेगा, जिसके चलते आप किसी धार्मिक स्थल की यात्रा पर जाने का प्लान कर सकते हैं।
इसके अलावा यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो आपके अधिकारी आपकी ओर आकर्षित होंगे, जिसका लाभ भविष्य में आपको मिलता रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। संतान पक्ष अपनी किसी जिद के चलते आपको तकलीफ दे सकते हैं। इस समय आपकी वाणी में कड़वाहट हो सकती है और अहंकार में भी वृद्धि होगी, जिसके चलते आप अपने किसी खास को आहत भी कर सकते हैं। इसलिए जितना मुमकिन हो बोलने से पहले सही तरह से सोच विचार आज आपको अवश्य कर लेना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आपको अपने प्रेमी की हर बात अच्छी लगेगी। आप उन्हें इम्प्रेस करने की हर मुमकिन कोशिश कर पाएंगे। वहीं वैवाहिक जातकों की यदि हम बात करें तो आपके शादीशुदा जीवन में इस समय धन के अभाव के कारण छोटी मोटी परेशानियां खड़ी हो सकती है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज आपके कुछ जरूरी काम पूरे होने के योग रहेंगे। इस राशि के जो लोग थिएटर आदि से जुड़े हैं उन्हें किसी प्ले में अच्छा रोल करने का अवसर मिल पाएगा। यदि कहीं व्यापार आदि आप करते हैं तो व्यापार में अच्छा मुनाफा भी आपको मिल पाएगा। इसके अलावा आपको नई उपलब्धियां प्राप्त होने के योग बनेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक कमजोरी स्वास्थ्य का कारण आपका हो सकती है, इसलिए शारीरिक कमजोरी को दूर करने का प्रयत्न आपको करते रहना चाहिए, जिससे स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को कच्चे दूध से स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल व गंगा जल से स्नान करवा करके वस्त्र और यज्ञोपवीत अर्पण करें। ग्यारह की मात्रा में बिल्व पत्र पर सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें। आंकड़े के पुष्प की माला अर्पण करें। पंचमेवा और मिठाई का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको अपनी बहन से काम में सहयोग मिल पाएगा। इस राशि के जो लोग, जो विद्यार्थी वर्ग है, पार्ट टाइम काम करने का विचार कर रहे हैं तो उनको आज कोई अच्छा अवसर या काम मिल पाएगा। आपको माता पिता का आशीर्वाद व पूरा सहयोग मिलेगा। आप उनके साथ किसी धार्मिक स्थल पर जाने का विचार कर सकते हैं। धार्मिक स्थल पर जाने से आपके मन को संतुष्टि मिलेगी। इससे कार्य में भी अच्छे से आप उन्नति कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको थोड़ा सा नुकसान उठाना पड़ सकता है। यह समय आपके लिए प्रतिकूल फल देने वाला हो सकता है, इसलिए आज आपको सचेत रहने की आवश्यकता अधिक रहेगी और इस समय आपको किसी भी तरह के लेन देन को करने से बचना चाहिए, अन्यथा धन से संबंधित कोई परेशानी खड़ी हो सकती है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी के साथ मधुर संबंध रहने की संभावना अधिक रहेगी। यदि आप किसी से ज़्यादा ही स्नेह करते हैं तो इस समय उससे प्रेम पूर्वक व्यवहार करने की आवश्यकता रहेगी, तो इससे आपके संबंधों में मजबूती आएगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज लोहे आदि का बिजनेस आप करते हैं तो काम में विस्तार आपके हो सकेगा। इस राशि के जो लोग प्राइवेट जॉब आदि करते हैं उनको अधिकारी वर्ग से तारीफ मिल पाएगी, साथ ही नौकरी करने वालों को प्रमोशन के योग बनेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज किसी न किसी कारण मानसिक तनाव आपको उत्पन्न हो सकता है। आज महत्वपूर्ण कार्यों को टालने का आपको प्रयत्न करना चाहिए, तनाव मुक्त रहने का प्रयत्न करना चाहिए, जिससे मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य आपका बेहतर बना रहे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव परिवार का श्रद्धापूर्वक गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें और लाल पुष्प की माला अर्पण करें। भगवान शिव जी को ग्यारह या इक्कीस की मात्रा में बिल्व पत्र सफेद चंदन लगा करके चढ़ावें। शिव जी का अच्छे से श्रृंगार करें और धूप दीप नैवेद्य अर्पण करें। नैवेद्य के रूप में ऋतुफल और मिठाई अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति महामृत्युंजय महामंत्र का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आप मित्रों के साथ कहीं घूमने फिरने का प्लान बना सकते हैं। इस दौरान आप उन पर दिल खोल करके खर्च भी कर पाएंगे। पारिवारिक जीवन आपका सही से व्यतीत होगा, लेकिन आपको समझने की आवश्यकता होगी कि परिवार को समय देना भी कई मायनों में आपके लिए बेहद जरूरी रहेगा। आज परिवार के सहयोग से ही कार्य क्षेत्र में आपकी अच्छी उन्नति के योग भी बनेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने नजरियों को दूसरों पर आपको नहीं थोपना चाहिए। विवाद से बचने के लिए दूसरों की बातों पर गौर अवश्य करना चाहिए। काम की अधिकता से थकान महसूस करेंगे। कार्य क्षेत्र के कार्यों में प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना भी आज आपको करना पड़ सकता है। यदि आप नौकरी आदि कहीं करते हैं, उच्च अधिकारियों से बात करते समय संयम बरतने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी के साथ मन की बातें शेयर आप कर सकते हैं। पहले से बनाई हुई योजनाएं सफलतादायक रहेगी और आप अपने जीवन साथी के साथ मधुर संबंध बनाए रखने के साथ साथ उनके साथ व्यवहार भी अच्छा रखने का प्रयत्न करें तो घर परिवार का माहौल आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज के दिन बड़े व्यापारिक लेन देन करते वक्त अपनी भावनाओं पर आपको काबू रखने की आवश्यकता रहेगी। बैंक के बैलेंस आप बना पाएंगे, लेकिन सामाजिक कार्यक्रम आपका महंगा हो सकता है।
उचित वित्तीय रिकॉर्ड बनाए रखें। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज स्वास्थ्य आपका थोड़ा सा कमजोर हो सकता है, इसलिए उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आपको नियमित दिनचर्या व योग ध्यान का सहारा लेने की आवश्यकता अधिक रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छह है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शिव जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके शिव जी को कच्चे दूध से स्नान करावे, पुनः शुद्ध जल गंगा जल से स्नान करवा करके वस्त्र अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति शिव जी के पंचाक्षरी महामंत्र ओम नमः शिवाय का यथाशक्ति बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।